दो सो प्रीवेस प्रेजेंटेशन दे वेच्व एक इंट्रोड़क्शन लेली के रेक्टाल इलसर खेंब तक ताहँ देने में दूरौ। बढ़न ने ते उदे सिम्टम के ने यानि की किसानों दिखता हो दिया या किसानों चीज ज़ाहता ते आन रखना चाहिदा या कीडे केडे केडे कारन या भी थे सानुर्ड राइक्र अलशर हो साग़ए तो उन्हां विच असी कारण पड़े आसी इन्फ्लामेटरी बावल डिजीज यह इनों इरिटेवल बावल डिजीज भी कहते हैं यह इरिटेवल बावल सिंड्रोम एसे देविच अल्सरेटिव कलाइटस ठीक है एक प्रॉब्लम आउंदी है होना पाँ ओधी गल करांगे और भीस्राइटि тебе अल्सरेटिव कलाइटस थोड़ा जए डिफिरेंस हे फीक हैा पहुंत ज्यादा फरक नहीं थोड़ा जळिफरेंस है कि ऐसे मौल कळ एन्कळी इस त्रहिए नहीं से हो रहे हैं कले अल्सर हो रहे से लेकिन अल्सरेटिव कॉलाइटस अफेक्ट्स इनर मोस्ट लाइनिंग ऑफ यह लार्ज इंटस्टाइन एंड रेक्टम अगर आप इसे जूम-इन करके देखिए ठीक है तो रेक्टम वाड़ा साथा पॉर्शन आ से ठीक है लेकिन अ उपर नो जेड़े या साथे जखम बंदे पएने ठीक है तो एक और इमेज देविच तो सीथे देख सकते हैं आ जेड़ा या साथा यह एक नॉर्मल रेक्टम है जिदी अंदर दी सर्फिस बिल्कुल ठीक है लेकिन आ वाला जेड़ा यह एक इंफ्लेम्ड रेक्टम है यह इस जगह दे उपर अंतडियां दे विचे सोजिश भी है कि या ते जखम भी है ठीक है तो अगर इस हिस्से दे विचे जखम हों दे या ते असी ओनों कोलन देनाल कोलन अलसर्स टेड़ा या यह आपा वर्ड यूस कर सकते हैं ठीक है लेकिन अगर जखम प्लस या मालनुट्रिशन मालनुट्रिशन बेकाउस अनू खाना साही तरीके नाले डाइजेस्ट नी हो रहा है सेकेंड हो गया डायरिया लूज मोशन सानू लूज मोशन दी प्रबलम रहनी है दिन दे विच तिन तों पांजवार या इस तों वी वद वार सानू टॉलेट पास सिम्टम है यह बहुत कॉमन है कि पेट विच सारा दिन दर्द थे वट पेंदे रहने ठीक है रेक्टल पेन ठीक है यह रेक्टल ब्लीडिंग थोड़ा बहुत ब्लड जिड़ाया ओ तो हर बार स्टूल पास करने विच कुछ क्लॉट कुछ जम्मया होया या फ्रेश ब्लड बहुत ही प्रॉमिनेंट जिड़ा एक सिंप्टम होंदा होंदा अर्जेंसी टू डेफिकेट इदा मतलब है विसाननों जदू कोई फीलिंग होनी है कि साननों स्टूल पास करन दी लोड आते ओ इननी ज्यादा अर्जेंट होंदी है ना कि आसी बिल्कुल भी आपने आपन विमेंट बिल्कुल भी सबर नहीं कीता जा सकता अर्जेंट ढुल पास करना है लेकिनस्ट टूल पास करने या उद्यु अध्यू स्टूल प्रॉपर ली पास नहीं होंदा या उन्हीं क्उन्हीं होंदा जिस कंसिस्टेंशी थी सनू अर्जेंसी ज़ işte तैट užे durante अर्जेंसी बहुत है कि मैं हुने स्टूल पास करा मैं हुने स्टूल पास करा लेकिन जदों जानने या वाश्रूम जानने या टॉयलेट करन वास ते जदों टॉयलेट करन लग दे उद्धों स्टूल पास नहीं कर होंदा या बहुत काट कर होंदा ठीक है तो एदे to defecate despite urgency ठीक है फटीग यानि के थक्कावट ए जेड़े कुछ सान ओडाइरिया हो रहे आया तो यह सी नहीं हो सकते हो नियान डियालीदी दासन लगेगा जद रहे यानि एक रोंडियोर मगा टेंथे सानु नॉर्मल कोई पेट दी इंफेक्शन है या सानु अल्सरेटिव कलाइटस या इरिटेवल बावल डिजीज है आप पांच चीज जा जेडिया ने इस चीज नू प्रूव कर दिया ने एक हिसाब नेक्स्ट आजेंदा या वेट लॉस देखो वेट लॉस तो आपने आप पचाप आ रहे तो अनु खाना सही तरीके ना खराक लग नी रही तो अनु थकाबट होएगी फीवर को फीवर दा की कारणा फीवर दा कारणे या के साड़े जेडा स्टूल प्रडियूस होया बॉडी चाना टॉयलेट जेड़ी साड़ी बॉडी देवेचे बणिया जो सा मब्रट Haid Hai को यदा उन्तरियां देविच जखम हो गए ने नहीं ना जखम वहाय हाँ और जीड़ ब्लड देविच जासकते ब्लड देविच जासकते ब्लड एम्प्रिक जान गेए प्लडे इंफेक्शन होजएगी अगर इंफेक्शन होएगी तर्मनों दूं बुखार चड़ेगा ठीक है अगर बच्चे यह प्रॉब्लम हो जंदी है अगर उन्हों सही तरीक नहीं कीता जानता ते एदेनाल बच्चे दी जेड़ी है ग्रोथ भी खराब हो जंदी है ठीक है सिवेर ब्लीडिंग सिवेर ब्लीडिंग दे करके जड़ाया हो अनीमिया दा रिसक भी हो सकदा या साथे कोलन दे विचेक होल भी हो सकदा चेक भी हो सकदा या अगर जखम वद्दे जानगे परफोरेशन हो जाएगी साथे कोलन दे यानि के साथा कोलन जड़ाय एक तरह दा उदे विच्छो material जिनना साथी body stool बनाएगी ये कोछ भी बनाएगी उदे विच्छो leak होना शुरू हो जाएगा leak होके साथी body दे abdomen cavity जियां pelvic cavity दे विच आना शुरू हो जाएगा severe dehydration देखो dehydration क्योंके बार-बार साथी तूल पास करें जाना पहर रहा इस करके dehydration हो जाएगी bone loss osteoprocess क्योंके जदो सान नो खाना साही तरीके ना digest नहीं होगा ता साथी body जेड़ी है ओ calcium नो साही तरीके absorb नहीं कर पहुंदी साथी diet विच हो फिर आजना inflammation of skin, joint, eyes ये दा reason हो ही जो bacterial infection में तो नो दस्या गया अन्तरियां देवेचे जग हम तो जड़ी infection साढ़े blood चागी ये सारा उदे करके हो रहा है increased risk of colon cancer हाँ, colon cancer दा risk भी साढ़ा इस बिमारी दिना अलवज जन्दा आया या फिर colon दी swelling हो जणा जिन्हों असी toxic megacolon भी कहादन नहीं हो सकता है ठीक है प्रॉब्लम्स आ सक दिया ने ठीक है जी increased risk of blood clots in veins and arteries ठीक है infection दे कारण जड़ाया clots जड़ेया हो तो आड़ी veins दे आर्टरी दे विचे बन सकते है ठीक है next आजनता है जी Crohn's disease Crohn's disease बहुत हद तक irritable bowel disease जड़ा पाहून ही डिसकस कीता टॉपिक ओधिनाल मिलदा जुलदा है डिफरेंस जरफ इन आया के आप फोटो दे विच में तानो image दे विच अच्छी तरीक है ना दिखादना देखो अगर अपा इना दुना फोटोस ते त्यां दमांगे जड़िया नीचे या इदे विच्छों सानों एक चीज के लिए होंदी कि जड़ा ulcerative colitis है ओधी direction आ होएगी देखो आ साथा rectum area या अगर इत्ते ulcer या ते हो रेक्टम ulcer मनने जानने लेकिन अगर ओधी colon वलनू या large intestine वलनू एक progressive growth हो रही है then it will be ulcerative colitis ठीक है लेकिन अगर किसे reason करके inflammation जड़ी देखी जा रही है जखम जड़ी देखी जा रहे है वो अलग लग हिस्सेयां देविच जा वो अंतरियां दे किसे हिस्से विच है ते किसे हिस्से विच नहीं है यह जड़ी problem है सानों क्रोंस डिजीज देविच ओंदी है ठीक है तो एक difference हो रहो गया कि आएक healthy colon है या healthy intestine दा हिस्सा है ठीक है लेकिन अ ulcerative colitis देखो ulcerative colitis देविच बाहर ली बंतर दे उपर कोई खास फरक नहीं आ रहे है सिर्फ अंदर सोजिश या जखम या inflammation ठीक है लेकिन क्रोंस डिजीज देविच पूरी दी पूरी जड़ी जड़ी है नैटमी जड़ी है वह इत्तों खराब हो रही है ठीक है आउटसाइड भी changes दिखने शुरू हो ज़न्दे ते अलाग अलाग हिस्स्यां दे विच देखनों मिल दी है लगातार एकसारता दे विच देखनों नहीं मिल दी सो ए है एदा वड़ा का reason लास्ट मिच असी discuss करना है कि कुछ कारण की हो सकतेने कुछ कारण irritable bowel disease दे इंफ्लेमेटरी बावल डिजीज दे इवी हो सकतेने कि अगर साथनों किसे खाने तो अलर्जी है पर साथनों उस बारे हज़े पता नहीं सो असी खांदे आ रहे हैं अगर साथी डाइट इंफ साथी बॉड़ी उत्ते अटाक कर देता लास्ट एदा कारण हो जंदा आया कई वार जैनेटिक फैक्टरियां हेरीटरी फैक्टर करके वी सानुए प्रॉब्लम आ सक दिये सो मैं छोट आ जाएक तो आनू रिक्वेस्ट करना चाना सारे विवर्स नो के वल्ड दिया सब तो कॉमन फूड अलर्जीस केडियां ने वल्ड दिया सब तो कॉमन फूड अलर्जीस आत वाड़े आठ नंबर एक दे विच्छ हो गया दुद उस्तो बाद हो गया ट्रीनट्स या इन्हों उस्तो बाद एग्स फिर आगे पीनट्स यानि के मूफली फिर आगी फिश या जिन पंजाब तो बाहर केडियां केडियां ऐलर्जीस ज्यादा कॉमन वैसे थे सारियां ही जोडियां ने डिवेलब्ड नेशन्स जिद्यां जिदे विक्सित देश ने उन्हा दे विच्छ ज्ञादा देखनें मिल दियां इस सारीय तक्रीमन बराबर दे हिसाब ना पर अगर इंडिया दी गल कीती जाए कमपेरिटेव ली ते इंडिया दे विच असी होन कनकतों अलर्जी काफी देख रहे हैं पिछले कुछ साल ना तो होल्ड होली मिल्क अलर्जी वाल वी साधा़ जड़ा काफी सारे पेशेंट्स होन साधे कोल आने शुरू हो गया क्योंकि कि क्योंकि अगर अपां वी साल पिछे चले जाए यह ता शायद ही कोई व्यक्ति होगा जिनूं कनकतों अलर्जी आपां कदी सुनेयां सी ठीक है लेकिन आज तकरीबन हर बंदा किसे नहीं जान दाया जिनूं कनक तो अलर्जी आ एसे तरीके ना दस साल पहला बहुत काट सुने आ गया सिगा किसे नू तो तो भी अलर्जी आ लेकिन होली होली जड़े आउन वाली जड़ेसंस आयां प्रेज़ें जड़ेसंस भी जड़ेयांने इनन होन मिल्क तो भी अलर्जी दे केस्ट टेकेस्ट काफी ओन लगपाई है सो ए दो मेन कॉज हो गए ऐलर्जिन्स ठीक है इस तो अलावा कुछ लोग का नूँ नट सीट से जरूरी नहीं तकला पीनट से यहां आलमंड आ गया कैश्यू आ गया बॉलनेट अना बदाम अखरूर सारा कुछ ही आज अंदर एदे तो वी अलर्जी है तहीं यहां नो सोया बीन तों वी थोड़ा जा इशू हुआ हजी एग फिश वगएरा काफी हद तक अपने इंडिया दे विच यहां पंजाव दे विच सेफ मनने आ जाता है हाँ जेज़ा थे त्रीट मेंट दे लए दो तरहां दे ट्रीट मेंट है गए या ऐ मेडिकेशन ट्रीट मेंट हैगा थे आपनी या डाई नो चेंज करfeld आ आपने ज्यादा फूकस करना है आ या डाई बीकित ऑपर ठीक है यह बड फिर ्टीर कर अपा कि की औप्शन हा सो मेडिकेशन आप्शन देविच देखो कंजर्वेटिव मेनेजमेंट डी जडि आए अगर इंफेक्शन आते उन्हों एंटिबाइटिक्स दे नार्ट swelling inflammation आते उनु इस्टेरोइट दे नाल ते अगर constipation दी problem रेंदी ए रेक्टल अलसर्स जटे असी उनु लेक्सेटिफ दे नाल ठीक कर देयां उनु चंट्रोल करने दी कोशिश कर देयां ulcerative colitis IBS या IBD दे विच वी तक्रीबन मिलदा जुलदा या थोड़ा muscle spasms नु कंट्रोल करन वालियां medicines हो दियां दर्द वालियां एंटिबाइटिक्स ते दर्द नु कंट्रोल करना लियां medication हो दियां ते depending upon person to person अगर किसे नु ब्लोटिंग दी या स्टमक पें दी प्रॉब्लम हा ओ देली medicine आपां दे सकते हैं so medicine option है गे ने and इनना नाल benefit भी हुंता है लेकिन अगर आपां कहिए भी कल्ली medicine देनाल असी ठीक हो जांगे that is not possible क्योंकि ये problem जेडी या एक कल्ली medicine देनाल ठीक होन वाली नहीं है